नमस्कार, आप देख रहे हैं New India Live और आपके साथ मैं हूं सलोनी शिवा। नजर डालेंगे आज के हम खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले पर तिरंगा फहराते हुए देश को संबोधित किया। साथ ही अपने करीब डेढ़ घंटे के भाषण में पीएम मोदी ने कई बड़े ऐलान किए। वहीं पीएम ने राजनीतिक विरोधियों को भी निशाने पर लिया। साथ ही प्रधानमंत्री ने कुछ योजनाओं का ऐलान करते हुए कहा कि जिनका शिलान्यास हम कर रहे हैं उसका उद्घाटन भी हम ही करेंगे। आपने हमें ऐसी शक्ति दी है जिसे हम निभा रहे हैं और आगे भी निभाते रहेंगे। इतना ही नहीं, पीएम मोदी ने यहां से अगले पांच साल का रोडमैप भी देश के सामने पेश किया। साथ ही ऐलान किया कि वह अगले साल लाल किले की इसी प्राचीर से देश को अपने काम का हिसाब देंगे। साथ ही इस दौरान उन्होंने और क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
140 करोड़ परिवारजन, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र। और अब बहुत लोगों का अभिप्राय है कि जनसंख्या की दृष्टि से भी हम विश्व में नंबर एक पर है। इतना बड़ा विशाल देश, 140 करोड़ देश कि मेरे भाई बहन, मेरे परिवारजन आज आजादी का पर्व मना रहे हैं। मेरे प्यारे परिवारजन, पूज्य बापू के नेतृत्व में असहयोग का आंदोलन, सत्याग्रह की मूवमेंट और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु जैसे अनगिनत वीरों का बलिदान, उस पीढ़ी में शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिसने देश की आजादी में अपना योगदान न दिया हो।
देवेंद्र कुमार श्री बालाजी एसोसिएट अकबरपुर की ओर से नगरवासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लाल किले पर दसवीं बार तिरंगा फहराया। बता दें कि पीएम मोदी के तिरंगा फहराने पर राष्ट्रीय जनता दल के मुखिया लालू प्रसाद यादव ने तंज कसा है।
लालू प्रसाद यादव ने दावा किया कि नरेंद्र मोदी आखिरी बार लाल किले पर तिरंगा फहरा रहे हैं, वह अगली बार लाल किले से झंडा नहीं फहरा पाएँगे। लालू यादव का यह बयान तब सामने आया है जब पीएम मोदी ने मंगलवार को 77वें स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले पर तिरंगा फहराया और अगले साल फिर वापस आने की बात कही। मोदी आखिरी बार लाल किले पर तिरंगा फहरा रहे हैं। पीएम मोदी ने लाल किले से दिए अपने भाषण में कहा कि जब अगले साल 15 अगस्त पर मैं फिर लाल किले पर से झंडा फहराऊँगा तो एक बार फिर सरकार की उपलब्धियों को जनता के सामने रखूँगा। रणजीत यादव, प्रधान प्रतिनिधि, ग्राम पंचायत सेमरी, विकासखंड सिद्धौर, जनपद बाराबंकी की तरफ से आप सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ एवं बधाई। मल्लिकार्जुन खड़गे स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले में आयोजित समारोह में शामिल नहीं हो सके। इसके पीछे की वजह बताते हुए कांग्रेस ने कहा कि खड़गे को उनके घर और पार्टी कार्यालय में भी झंडा वंदन करना था, इसलिए वह लाल किले के कार्यक्रम में नहीं पहुँच सके। दिल्ली के लाल किला परिसर में स्वतंत्रता दिवस का मुख्य कार्यक्रम हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित कई दिग्गज नेता इस कार्यक्रम में शामिल हुए, लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे समारोह में शिरकत नहीं कर सके। हालाँकि बाद में कांग्रेस की तरफ से बयान जारी कर इसकी वजह बताई गई। लाल किले में हुए समारोह के दौरान खड़गे की कुर्सी खाली देखी गई। बाद में कांग्रेस की तरफ से सफाई देते हुए बताया गया, खड़गे को अपने घर और कांग्रेस पार्टी दफ्तर में तिरंगा फहराना था, इसलिए वह लाल किले में होने वाले समारोह में शामिल नहीं हो पाए। अगर वह लाल किले के समारोह में जाते तो वह घर और पार्टी दफ्तर में ध्वजारोहण करने समय से नहीं पहुँच पाते। सुरक्षा कारणों के चलते वह लाल किले से जल्दी नहीं निकल सकते थे। उन्हें कम से कम दो घंटे का वक्त वहाँ पर पड़ता ही। उन्होंने आगे कहा कि वह शाम को राष्ट्रपति आवास में मौजूद रहेंगे। कांग्रेस मुख्यालय पहुंचकर खड़गे ने ध्वजारोहण किया। उन्होंने कहा कि आजकल कुछ लोग ऐसा जताते हैं कि भारत की प्रगति पिछले कुछ सालों से हुई है, जबकि अंग्रेजों ने भारत को ऐसा छोड़ा कि सुई भी नहीं बन पाती थी। नेहरू ने इंडस्ट्री लगाई, बाँध बनाए, कला और साहित्य को बढ़ावा दिया। इंदिरा ने हरित क्रांति लाकर भारत को आत्मनिर्भर बनाया। इसके बाद राजीव गांधी ने भारत को टेक्निकल बनाया और नरसिम्हा राव ने आर्थिक व्यवस्था को मजबूत किया। सरकार पर निशाना साधते हुए कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि जो लोकतंत्र का ढोल बजाते हैं वे दूसरे तरफ विपक्ष का मुँह बंद कर देते हैं। आज लोकतंत्र को बहुत बड़ा खतरा है। संसद में विपक्ष की आवाज बंद कर दी जाती है, मेरा माइक बंद कर दिया जाता है। इससे पहले खड़गे ने ट्वीट कर देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएँ दी।
उन्होंने कहा कि लोकतंत्र और संविधान हमारे देश की आत्मा है। हम यह प्रण लेते हैं कि देश की एकता और अखंडता के लिए, प्रेम और भाईचारे के लिए, सौहार्द और सद्भाव के लिए लोकतंत्र और संविधान की स्वतंत्रता कायम रखेंगे।
चांद खान डायमंड गारमेंट्स अकबरपुर की ओर से सभी नगर वासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ।
भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद श्री थानेदार के नेतृत्व में अमेरिकी सांसदों के एक समूह ने भारत के स्वतंत्रता दिवस को दुनिया के दो सबसे बड़े लोकतंत्रों के राष्ट्रीय उत्सव दिवस के रूप में घोषित करने के लिए प्रतिनिधि सभा में एक प्रस्ताव पेश किया है। प्रस्ताव इस विश्वास को व्यक्त करता है कि साझा लोकतांत्रिक मूल्यों में निहित संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच मजबूत साझेदारी वैश्विक लोकतंत्र को आगे बढ़ाती रहेगी और सभी देशों के लिए शांति, स्थिरता और समृद्धि को बढ़ावा देगी। थानेदार द्वारा प्रस्तुत और कांग्रेसी बड़ी क्वार्टर और ब्रैड शर्मन द्वारा सह प्रायोजित प्रस्ताव में 15 अगस्त भारत के स्वतंत्रता दिवस को दुनिया के दो सबसे बड़े लोकतंत्रों के राष्ट्रीय उत्सव दिवस के रूप में घोषित करने की मांग की गई है।
गया बख्श सिंह, सपा नेता एवं समाजसेवी, ग्राम पंचायत खानपुर, विकास खंड हैदरगढ़, जनपद बाराबंकी की तरफ से आप सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ एवं बधाई।
स्वतंत्रता दिवस पर मुख्य राजकीय समारोह गांधी मैदान में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में बिहार के नीतीश कुमार ने झंडोत्तोलन किया। इस बार 16 टुकड़ियों परेड में शामिल हुई और 13 विभागों की तरफ से झांकियां निकाली गई। इसके बाद मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों को संबोधित किया। वहीं स्वतंत्रता दिवस पर मुख्य राजकीय समारोह के दौरान सुरक्षा में चूक हुई। नीतीश का संबोधन चल रहा था। इस दौरान काला कपड़ा पहनकर अचानक सामने में एक व्यक्ति आ गया। हाथ में बैनर पोस्टर लिए था। कुछ देर के लिए हड़कंप मच गया। पुलिसकर्मी पकड़कर उसे बाहर ले गए। पकड़े गए युवक से प्रशासन अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं। इस मामले की जांच में प्रशासन के अधिकारी जुट गए हैं। वहीं राजधानी पटना के गांधी मैदान में CM नीतीश कुमार के कार्यक्रम को लेकर सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए थे। इसके लिए यहां सतासी मजिस्ट्रेट तैनात किए गए थे। चप्पे चप्पे पर पुलिस अधिकारी तैनात थे। वहीं इसके साथ ही पटना के ट्रैफिक रूट को भी चेंज किया गया था।
हीरा साय पैकरा सरपंच, ग्राम पंचायत डीपाडी कला, जनपद पंचायत शंकरगढ़, जिला बलरामपुर, छत्तीसगढ़ की ओर से समस्त ग्रामवासी, क्षेत्रवासी, प्रदेशवासी और देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ एवं बधाई।
भारत इस साल अपनी आजादी का सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। इस अवसर पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दसवीं बार लाल किले से संबोधित किया।
वहीं फ्रांस, रूस, नेपाल सहित कई देशों के नेताओं द्वारा दी जा रही बधाइयों का भी तांता लगा हुआ है। आपको बता दें कि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों ने सोशल मीडिया पर अपनी ओर पीएम मोदी की तस्वीर को साझा की। उन्होंने भारतीय लोगों को स्वतंत्रता दिवस पर बधाई दी। उन्होंने कहा कि एक महीने पहले पेरिस में मेरे मित्र नरेंद्र मोदी और मैंने साल दो यानी भारत की स्वतंत्रता के शताब्दी वर्ष नई भारत फ्रांसीसी महत्वाकांक्षाएं निर्धारित की हैं। भारत हमेशा एक विश्वसनीय मित्र और भागीदार के रूप में फ्रांस पर भरोसा कर सकता है। वहीं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने भी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई दी। उन्होंने कहा कि आपके देश ने आर्थिक, वैज्ञानिक और तकनीकी, सामाजिक और अन्य क्षेत्रों में सार्वभौमिक रूप से सफलता हासिल की है। भारत को विश्व पटल पर अच्छा सम्मान प्राप्त है और वह अंतर्राष्ट्रीय मामलों में महत्वपूर्ण रचनात्मक भूमिका निभाता है। इसके अलावा नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने भी स्वतंत्रता दिवस पर बधाई दी। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत के नागरिकों को शुभकामनाएं दी।
मनीष यादव, किसान बीज भंडार, मुक्तापुर की ओर से सभी नगरवासियों और देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ एवं बधाई।
भारत के 77वें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य पर ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में भारतीय नौसेना के युद्धपोतों आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस कोलकाता पर ध्वजारोहण किया गया। ये दोनों ही जहाज एक्सरसाइज मालाबार 2023 में हिस्सा लेने के लिए ऑस्ट्रेलिया में है। वहीं भारतीय तट रक्षकों ने तमिलनाडु के रामेश्वरम में पानी के भीतर ध्वजारोहण किया। ध्वजारोहण के दौरान उन्होंने तिरंगे को सलामी भी दी और राष्ट्रगान भी गाया। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सीमा सुरक्षा बल के जवानों ने भी पंजाब के अमृतसर में बाघा बॉर्डर के पास ध्वजारोहण किया। बाघा बॉर्डर पर ध्वजारोहण के दौरान बारिश भी होती हुई दिखी। जवानों ने बारिश के बीच राष्ट्रगान गाया।
आकिब कुरैशी, ए के के इंटरप्राइजेज, अकबरपुर की ओर से सभी नगरवासियों और देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ एवं बधाई।
स्वतंत्रता दिवस पर 15 अगस्त को लाल किले पर आयोजित कार्यक्रम में कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे की गैर मौजूदगी ने कई सवाल खड़े कर दिए। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि प्रमुख विपक्षी दल के नेता अगर स्वतंत्रता दिवस पर नहीं आते हैं तो इससे कांग्रेस की मानसिकता पता चलती है। अनुराग ठाकुर ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में इमरजेंसी का भी जिक्र किया और कांग्रेस पर लोकतंत्र को कुचलने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि इन घटनाओं से पता चलता है कि कांग्रेसी जब सत्ता में थे तो क्या सोच थी और विपक्ष में है तो क्या सोच है।
सचिव शिवकुमार उरांव, ग्राम पंचायत डीपाडी कला, जनपद पंचायत शंकरगढ़, जिला बलरामपुर, छत्तीसगढ़ की ओर से समस्त ग्रामवासी, क्षेत्रवासी, प्रदेशवासी और देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई।
स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री की एक अपील ने रिकॉर्ड स्तर पर प्रतिक्रिया दर्ज की है। बीते दिनों पीएम मोदी ने देशवासियों से हर घर तिरंगा अभियान चलाने का आह्वान किया था। पीएम ने लोगों से अपनी सेल्फी भी वेबसाइट पर अपलोड करने की अपील की। मंगलवार लगभग 8.8 करोड़ लोगों ने वेबसाइट पर अपनी सेल्फी अपलोड की है। हर घर तिरंगा वेबसाइट के होम पेज के आंकड़ों के मुताबिक यहां पर तिरंगे के साथ एक फोटो अपलोड करने का विकल्प है। होम पेज की जानकारी के अनुसार दोपहर 12 बजे तक तिरंगे के साथ आठ करोड़ इक्यासी लाख इक्कीस हजार पांच सौ इक्यानवे सेल्फियां अपलोड की गई हैं। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को लोगों से हर घर तिरंगा अभियान के तहत अपनी सोशल मीडिया अकाउंट की डिस्प्ले पिक्चर में तिरंगे की तस्वीर लगाने का आग्रह किया। उन्होंने खुद भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट की डीपी में राष्ट्रीय ध्वज की तस्वीर लगाई। इसका अनुसरण करते हुए कई केंद्रीय मंत्रियों और मुख्यमंत्रियों समेत बीजेपी नेताओं ने अपनी डीपी में तिरंगे की तस्वीर लगाई। इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन तमाम खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें New India Live.